हेलो my dear ones, आज इस वीडियो में बात करने वाली हूँ मैं प्राइमल थेरेपी के बारे में। ये बहुत ही पावरफुल थेरेपी है जो आपके रिप्रेस्ड इमोशंस को, कोई भी चाइल्डहुड ट्रॉमास, कुछ भी ऐसे पास्ट एक्सपीरियंसेस जो ख़राब रहे हैं, आपके अंदर दबे पड़े हैं, उसकी वजह से जो आज आपको दिक्कत आती है उसके कनेक्शन को बहुत ही अच्छी तरीके से बताती है और कैसे आप उस कनेक्शन को ब्रेक कर सकते हैं और फिर एक फ्री लाइफ जी सकते हैं। अपने ओवरवेलमिंग इमोशन से फ्री होकर एक happy, healthy, calm, confident life आप जी सकते हैं। तो इसमें सात स्टेप्स होते हैं। अगर आप सारे सात के सात स्टेप्स को अच्छी तरीके से फॉलो करते हैं तो आप बहुत अच्छी तरीके से अपनी एक फ्री लाइफ जी पाएंगे। इस वीडियो को हम शुरू करें उससे पहले आप ऐप को डाउनलोड कर लीजिए ताकि आप डेली ब्रीदिंग एक्सरसाइज करें, मेडिटेशन करें और बहुत खुश रहें। डियर डिप्रेशन लेट्स ब्रेकअप, जो कि एक मास्टरपीस है, ज़रूर पढ़ें और पढ़ाएं। तो चलिए शुरू करते हैं, सीखते हैं हम। पहला स्टेप है आइडेंटिफिकेशन ऑफ फीलिंग्स, यानी कि आप जो भी फील कर रहे हैं उसको आइडेंटिफाई करें। जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल देकर बताती हूँ। तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल है एक पर्सन का जिसको एक रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है, उसको बीस लोगों की टीम का हेड बना दिया गया है। उसको रिस्पॉन्स रिस्पॉन्सिबिलिटी मिली है कि आपको ये बीस लोगों को मैनेज करना है, आपको टीम को लीड करना है। अब ये है तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी ना, किसी को अगर टीम लीडर बना दिया है तो यानी कि उसकी ग्रोथ ही हुई है, उसको प्रमोट ही किया गया है। लेकिन ये जब उसको प्रमोशन मिला उसके अंदर एंग्जाइटी डेवलप हो गई, और एंग्जाइटी भी बहुत हल्की सी नहीं, एंग्जाइटी भी काफ़ी अच्छे लेवल की। तो ऐसे यहाँ पे देखते हैं कि फीलिंग क्या है, एंग्शियस फील कर रहा है ये पर्सन। अब एंग्जाइटी का लेवल क्या है, वन टू टेन के स्केल पर सेवन है भाई एंग्जाइटी का लेवल, राइट। और क्या है, एक नई रिस्पॉन्सिबिलिटी आई है, टीम लीड करनी है, टीम लीडर बनाया गया है। अब दूसरे उसमें हम क्या करेंगे, कनेक्शन ऑफ पास्ट इवेंट्स, कि क्या पास्ट से इसका कोई कनेक्शन है कि अगर आपको कोई ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाए तो उस टाइम पर आप खुश होने के बजाय, कॉन्फिडेंट फील करने की बजाय आप एंग्शियस फील कर रहे हैं, तो कुछ ना कुछ अंदर इससे रिलेटेड एक्सपीरियंस है क्या पास्ट का ऐसा, तो चेक करें। तो याद करके इन्होंने बताया कि यस, जब ये एट्थ क्लास में थे तो इनको क्लास मॉनिटर बनाया गया था और इनको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई थी कि आपको पूरी क्लास को मैनेज करना है और क्लास पूरा शांत रहे। लेकिन ये उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को बहुत अच्छी तरीके से निभा नहीं पाए थे, इनके कंट्रोल में क्लास आई नहीं थी, बच्चे शोर मचा रहे थे।
बच्चे इनकी बात को अनसुना कर रहे थे और इनको टीचर से डांट पड़ी थी और उस टाइम पर ये बहुत ही ज़्यादा बुरा फील कर रहे थे, ऐसे इनकेपेबल फील कर रहे थे कि जैसे कि ना कि ये सक्षम ही नहीं है, इस लायक ही नहीं है कि ये कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाए दूसरों को मैनेज करने के लिए और ये मैनेज कर पाएँ। तो याद कर कर इन्होंने बताया कि हाँ, इसका एक कनेक्शन तो है पास्ट इवेंट से कि मेरे को इस तरीके की रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई थी और मैंने इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को अच्छी तरीके से नहीं निभाया था। तो यहाँ पर हमें सेकंड स्टेप में याद करने से पता चल जाता है कि पास्ट इवेंट से उसका क्या कनेक्शन है। जब भी आप जोर डालेंगे तो आप देखेंगे कि ज़रूर पास्ट में कोई ना कोई ऐसा एक्सपीरियंस आपका पड़ा होता ही है जो बार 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 वो इमोशनल रिस्पॉन्स अभी भी भेज रहा होता है। तो जैसे ही उस तरीके की सिमिलर सिचुएशन आती है तो वो अंदर पड़ा हुआ एक्सपीरियंस आपको ट्रबल करने लगता है। मैंने अपनी बहुत सारी वीडियोस में आपको सिखाया है कि पास्ट एक्सपीरियंसेस कितने मैटर करते हैं और जो फर्स्ट एक्सपीरियंसेस होते हैं वो हमारे लिए कुछ ज़्यादा ही मैटर करते हैं। तो यहाँ पर इनका था एट्थ क्लास में मॉनिटर की जब इनको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई तो ये उसको अच्छी तरीके से नहीं निभा पाए। फिर थर्ड स्टेप में एक्सप्रेशन करना होता है ना, आपको पूरा एक्सप्रेस करना होता है। तो आप एक्सप्रेस करने के बहुत सारे तरीके होते हैं, आप किसी को बोल दें या आप जर्नल लिख लें, है ना। तो मैंने इनको बोला कि आप ना एक्सप्रेस करें, तो उन्होंने बोला कि हाँ ठीक है। सो मैं अपने उस एट्थ क्लास में पढ़ने वाले अपना वो जो मेरा चाइल्ड सेल्फ है उसको ना मैं एक लेटर लिखकर एक्सप्रेस कर सकता हूँ। अच्छा, आप एक्सप्रेशन इस तरीके से भी कर सकते हैं रिटर्न, है ना, या आप जस्ट मिरर के सामने खड़े होकर भी एक्सप्रेस कर सकते हैं अपनी फीलिंग्स को। अब उसमें आप एक्सप्रेस करेंगे ना, it's okay कि ठीक है, ऐसा हो जाता है कि आपको कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं दी गई है और आप उसको अच्छी तरीके से नहीं निभा पा रहे हैं, it's okay. बहुत सारी ऐसी सिचुएशंस रहती हैं, बच्चे उस एज में बहुत नॉटी होते हैं, नहीं सुनते हैं और आप भी उतना मैच्योर नहीं थे, आप भी छोटे बच्चे थे, नहीं संभाल पाए, तो आप कुछ भी ऐसे लिख सकते हैं उस छोटे बच्चे को, एट्थ क्लास के अपने उस सेल्फ को, तो आप एक्सप्रेस कर सकते हैं अपनी फीलिंग्स को। तो थर्ड स्टेप में एक्सप्रेस करना होता है और एक्सप्रेस करते वक्त अगर कोई भी ओवरवेलमिंग इमोशंस आप फील कर रहे होते हैं तो वो भी फील करना इट्स ओके. फिर फोर्थ स्टेप में एक्सप्लोरेशन ऑफ कॉन्टेक्स्ट, कि एक्चुअल में क्या ऐसा हुआ था एग्जैक्टली जिसकी वजह से वो नेगेटिव इमोशंस आपके अंदर रिप्रेस्ड हो गए, बार बार क्यों ऐसा, मतलब आपने इतना ज़्यादा उसे डीपली क्यों ले लिया। ठीक है भाई, आप बच्चे थे, एट्थ क्लास में थे, आप नहीं उस रिस्पॉन्सिबिलिटी को अच्छी तरीके से निभा पाए, लेकिन ऐसा क्या हुआ कि वो इतना डीप डाउन चले गए। तो उन्होंने याद कर कर बताया मुझे कि जब वो क्लास को चुप कराते थे तो चुप तो होती नहीं थी क्लास, बल्कि एक दो लड़के उनकी तरफ हाथ करके ऐसे बोलते थे, हाँ आया बड़ा मॉनिटर, हमें चुप कराएगा, हम तो नहीं होंगे चुप, इस तरीके से। और टीचर ने भी उनको डांटा कि तुम्हें मॉनिटर बनाया है, तुम्हें क्लास भी नहीं हैंडल करनी आती है, इस तरीके से। तो इनको मॉनिटर बनने के बाद बच्चों ने भी थोड़ा सा टीज़ किया और टीचर ने भी इस तरीके से इनको डांटा। तो वो सब चीज़ें जो उनकी आवाज़ थी, उनके एक्सप्रेशन थे, टीचर का जो बोलना था, वो सब चीज़ इनके दिमाग में बहुत ज़्यादा डीपली इम्पैक्ट किया और इनको बहुत ज़्यादा बुरा फील हुआ, इनको इनकेपेबल फील हुआ कि मैं अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को अच्छी तरीके से नहीं निभा सकता, दूसरे को जहाँ मैनेज करने की बात आएगी तो I am a failure. तो उस टाइम पर इन्होंने अपने उस एट्थ क्लास के मॉनिटर के एक्सपीरियंस को इस तरीके से अपने अंदर स्टोर किया। तो इनके अंदर वो आवाज़ें भी पड़ी हुई थी, दूसरों के एक्सप्रेशंस, दूसरों के वर्ड्स, मतलब वो जो मेमोरी थी इनके अंदर एक पूरे स्ट्रक्चर में थी। तो क्योंकि यहाँ पर भी अब वो सेम तरीके का है कि अलग से 20 लोगों की टीम को उनको हैंडल करना है, तो इनके अंदर की वो इनकेपेबिलिटी जो इन्होंने उस टाइम पर सोचा था, फील किया था, वो उसी टाइप की सिमिलर सिचुएशन आ गई, क्योंकि यहाँ पर भी आपको टीम को मॉनिटर करना होगा अपने आप को, है ना, उन्हें सजेशंस देने, उनको सब मैनेज करना होगा। तो वहाँ पर जो भी इस तरीके का सिमिलर एक्सपीरियंस था वो एक्चुअली एग्जैक्ट सिमिलर नहीं होता बिल्कुल, जो भी उससे मिलता जुलता होता है, तो वो ऐसे इमोशंस को, इनसिक्योरिटी को प्रोड्यूस कर रहा था, इनके कॉन्फिडेंस को डाउन कर रहा था, इन्हें एंक्शियस कर रहा था। तो यहाँ पर पूरा एक्सप्लेनेशन ऑफ कॉन्टेक्स्ट, फिर उसके बाद रिलीविंग द एक्सपीरियंस. तो इनको बोला गया कि ठीक है, आपने चूज़ किया एक्सप्रेस करना लेटर लिखकर अपने उस जूनियर सेल्फ को, तो आप ना उसमें लिखिए, उसको बताइए बहुत क्लियरली कि इट्स ओके, इतना बुरा फील करने वाली इसमें कोई बात नहीं है, आप भी छोटे थे, आपको टीचर ने ऐसे ही रैंडमली मॉनिटर बना दिया, और बच्चे उस एज में नॉटी तो होते ही हैं, इस तरीके से टीज़ करते ही हैं, और वो सब आपको टीज़ पर्पसफुली नहीं कर रहे थे, और आपको वो उनका टीज़ करना या उनका चुप ना होना या उस टाइम आपका क्लास ना मैनेज कर पाना, इस बात का कोई भी ऐसा एविडेंस नहीं है कि आप बड़े होने के बाद भी ये सब चीज़ें अच्छी तरीके से मैनेज नहीं कर सकते। क्योंकि जब आप सेम एज ग्रुप के बच्चे होते हैं क्लास में, आप ही के बीच में से किसी को एक मॉनिटर बना दिया जाता है, तो जनरली ऐसे होते हैं कि जो क्लास के बच्चे होते हैं वो आपको इतना सीरियसली नहीं लेते। लेकिन यहाँ पर आपकी पोजीशन अलग है, आप बॉस हैं, वो आपके नीचे की टीम है, पूरी हिरार्की होती है कंपनी में। यहाँ पर वो लोग आपको वैसे ट्रीट नहीं करेंगे जैसे कि आपके क्लास के बच्चों ने आपको इस तरीके से किया था। तो आप अपने उस जूनियर सेल्फ को बताएं इट्स ओके कि अगर लोग आप पर हंस रहे थे, आपको टीज़ कर रहे थे, उनकी टोन गड़बड़ थी या उनके एक्सप्रेशंस ऐसे थे या वो बोल रहे थे तेरे से नहीं हो पाएगा, हम तो चुप नहीं होंगे, तो वो सब चीज़ें ये डिफाइन नहीं करती हैं कि आप इनकेपेबल हैं या आप एक बार फेल हो गए तो आप ज़िंदगी में कभी सक्सेसफुली इस तरीके की सिचुएशंस को हैंडल ही नहीं कर सकते। तो वो सारा आप बहुत अच्छी तरीके से ना अपने इमोशंस को रिलीज़ करें और उसे कॉन्फिडेंस दें अपने उस जूनियर सेल्फ को कि अगर उसने किसी और तरीके से ट्राई किया होता उसने अगर टीचर की हेल्प ली होती या थोड़ा सा सोचा होता या घर पे जाकर किसी से डिस्कस किया होता या क्लास में ही अपना एक ग्रुप बनाया होता, एक सपोर्टिंग ग्रुप, है ना, थोड़ा सा स्मार्टनेस से काम लिया होता, तो शायद एक्सपीरियंस वो चेंज हो गया था तभी के तभी। लेकिन उस टाइम आप खुद छोटे थे तो आपको वो आइडिया नहीं आया, बट अब आप बड़े हो गए हो, आपके पास एजुकेशन है, एक्सपीरियंस है, और अब आप उस सारी सिचुएशन को, उससे मिलती जुलती हर तरीके की सिचुएशन को बहुत बेहतरी से संभालने के लायक हैं। अब आप बड़े हो चुके हैं, तो वो पास्ट के जो इमोशंस थे वो भी रिलीज़ करना और अपने उस जूनियर सेल्फ को अपने इस ग्रोन अप सेल्फ से एक मैसेज भी भेजना कि अभी मैं बड़ा हो गया हूँ, मैं सब संभालने लायक हूँ और मैं फ्लेक्सिबल हूँ। अगर एक स्ट्रैटेजी काम नहीं करेगी टीम को मैनेज करने की तो मैं फ्लेक्सिबल हूँ, मैं दूसरी स्ट्रैटेजी लगाऊंगा, but now I am confident कि मैं मैनेज कर ही लूँगा। तो आप अपने जूनियर सेल्फ को कॉन्फिडेंस दें ताकि आपका जूनियर सेल्फ जो अंदर बैठा हुआ उस पास्ट एक्सपीरियंस के हिसाब से आपको ऐसे कॉन्फिडेंस डाउन कर रहा है आपका, वो सारे मैसेजेस भेजना वो बंद कर दे। अभी आपका जूनियर सेल्फ कौन सा, आपके अंदर जहाँ पर मेमोरी स्टोर्ड है ना, आपके सबकॉन्शियस माइंड को आप मैसेज दे रहे हैं। तो बेसिकली आपके सबकॉन्शियस माइंड को केवल उस मेमोरी के स्ट्रक्चर से मतलब होता है। तो अब जब आप इस तरीके से बता रहे हैं उसको, यानी कि आप इन अ वे स्ट्रक्चर चेंज कर रहे हैं, यहाँ पर आप इमेजिनेशन भी ऐड कर सकते हैं। जब आप रिलीव कर रहे हैं ना उस एक्सपीरियंस से, तो वहाँ पर क्या है कि आप इस तरीके से भी इमेजिन कर सकते हैं कि जब आप उसको वो लेटर लिख रहे हैं तो आप ना देख रहे हैं कि वो आपकी सारी बातें सुनकर पढ़कर अभी ना बिल्कुल रिलैक्स हो रहा है। तो उस टाइम पर अगर उसकी हार्ट बीट नॉर्मल नहीं थी तो हार्ट बीट नॉर्मल हो रही है, फेस पर एक्सप्रेशन जो होते हैं वो कामिंग एक्सप्रेशन आ रहे हैं, वो स्माइल कर रहा है, वो कह रहा है कि यस मैं कर सकता हूँ, कि एक बार फेल हुआ तो इसका मतलब ये थोड़ा ना हमेशा फेल होता रहूँगा। सो वो अंदर से चेंज हो रहा है। तो आप ऐसी इमेजिनेशन भी ऐड कर सकते हैं, इससे इसकी इफेक्टिवनेस बढ़ जाती है। और सिंपली आप उसको ऐसे राइटिंग में भी लिख सकते हैं। आपके वर्ड्स किस तरीके से आप चूज़ करते हैं, किस तरीके का आप डिटेल में एक्सप्रेशन करते हैं, उस बात पर डिपेंड करेगा कि कितना आप रिलीव कर पाएंगे उसको ना, अपने आप को कितना शांत कर पाएंगे। तो ये बहुत केयरफुल स्टेप होता है। फिर उसके बाद रिफ्लेक्टिंग ऑन द प्रोसेस, फिर उस पर आपको रिफ्लेक्ट करना है कि उसके बाद आपने जब ये सब एक्सप्रेशन कर दिया पूरा रिटर्न में, है ना, पूरा सेल्फ पूरा कॉन्टेक्स्ट देख लिया उसका, रिलीव किए अपने अंदर से जो भी सप्रेस्ड इमोशंस थे, उसके बाद अब आप कैसा फील कर रहे हैं, तो आपको नेचुरली हंड्रेड परसेंट बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स फील होगा। मैंने बताया ना, आप अगर इसमें इमेजिनेशन ऐड करते हैं तो उससे ना बहुत ही इफेक्टिवनेस बढ़ जाती है, तो उससे आपको बहुत ज़्यादा रिलैक्सेशन फील होता है। क्योंकि जब आप अपने अंदर के जूनियर सेल्फ की पूरी की पूरी अंदर की जो मेमोरी का स्ट्रक्चर चेंज कर देते हैं, तो आपका सबकॉन्शियस माइंड जो भी आप मेंटली कुछ भी एडिट करते हैं, कुछ भी चेंज करते हैं और रियलिटी में कुछ चेंज कर होते हैं, उसको एक ही मानता है। तो अंदर जैसे ही किसी मेमोरी का स्ट्रक्चर चेंज होता है तो फीलिंग्स ऑटोमेटिकली चेंज हो जाती हैं, आपका बिहेवियर ऑटोमेटिकली चेंज हो जाता है। तो जब आप इसको अगर इमेजिनेशन के साथ करेंगे तो ये वाला स्टेप और रिलीविंग वाला जो फिफ्थ स्टेप है और इफेक्टिव हो जाएगा। और फिर जो रिजल्ट है, जो सिक्स्थ स्टेप का है कि रिफ्लेक्टिंग ऑन द प्रोसेस, ये जो प्रोसेस आपने किया इसका अभी रिफ्लेक्शन क्या आ रहा है आपके ऊपर, आपकी एंग्जाइटी का लेवल कितना डाउन जा रहा है, आपको अंदर कॉन्फिडेंस का लेवल कितना बढ़ रहा है, क्योंकि एंग्जाइटी का लेवल डाउन जाएगा तो नेचुरली कॉन्फिडेंस का लेवल बढ़ता चला जाएगा। तो वो सब पे आपको एक रिफ्लेक्ट करना है। और उसके बाद सेवन स्टेप में planning for the future episodes, future में भी अब कभी इस तरीके की सिचुएशंस आ सकती हैं, तो जिससे एक बार आपने लिंक ब्रेक कर लिया, क्योंकि अगर आपने एक बार ये चीज़ समझ ली कि अच्छा ये मेरे साथ इसलिए हो रहा है क्योंकि पास्ट में इस तरीके का कोई सिमिलर एक्सपीरियंस मेरे अंदर पड़ा हुआ है, तो वहाँ का माइंड प्रीवियस एक्सपीरियंस यूज़ करके मुझे ये फीलिंग्स भेज रहा है, या मुझे ये ऑटोमेटिक थॉट्स आ रही हैं, या मुझे इस तरीके से कोई भी अर्जेस सेंसेशंस फील हो रही हैं। सो, मेरे अंदर गिव अप करने का या अवॉइड करने का जो भी आ रहा है वो सब उस पास्ट से इन्फ्लुएंस होकर आ रहा है, क्योंकि हमारा माइंड क्या है, माइंड पास्ट में जो भी एक्सपीरियंसेस होते हैं उसको बेस बनाकर आपको कुछ ना कुछ सजेशन देता रहता है। तो जब आप ऐसा समझ जाते हैं कि अच्छा ये आज की रियलिटी नहीं है, माइंड ये नहीं बता रहा कि आज ऐसा ही हो जाएगा या आगे चलकर ऐसा होगा, वो सिर्फ ये बता रहा है कि इस तरीके की सिचुएशन में देखो तुम्हारे साथ ऐसा हुआ था, तुमने ऐसा किया था, और वो सिर्फ और सिर्फ आपको गाइड करने की कोशिश कर रहा है कि इस टाइम कुछ बदलने की ज़रूरत है। आपको उसका सही मैसेज आपको रिसीव करना है। अब लोग क्या है लेकिन एज इट इज़ ले लेते हैं, उसको ये समझते नहीं है कि माइंड अगर आपको कुछ भी ऐसे गाइड करने की कोशिश कर रहा है तो वो आपसे ये कह रहा है कि पास्ट का ये एक्सपीरियंस था, कुछ बदल लो, नया एक्सपीरियंस ले लो। लेकिन आप ये मानकर बैठ जाते हैं कि पास्ट में अगर ऐसा हुआ था, आप नहीं कर पाए थे तो आज भी नहीं कर पाएंगे। नहीं, आपके माइंड का ये बिल्कुल मतलब नहीं है। माइंड क्या है वो तो इसी मैकेनिज्म पर काम करता है कि जो भी पास्ट के रेफरेंसेस एक्सपीरियंसेस उसके पास पड़े हुए होते हैं वो उसी के बेस पर आपको सजेस्ट करना जानता है। तो माइंड को आप दोषी मत मानो, सिर्फ उसके फंक्शन करने के तरीके को समझो। आप नया एक्सपीरियंस डाल दोगे तो पुराने एक्सपीरियंस पे नया एक्सपीरियंस की लेयर चढ़ जाएगी, नेक्स्ट टाइम वो आपको कॉन्फिडेंस देने लग जाएगा। अब एक माइंड पहली बार में आपका एंग्जाइटी दे रहा है, अगली बार में आपको कॉन्फिडेंस देने लग जाएगा। जब वो आपको पॉजिटिव देता है तो आप बड़े खुश होते हैं, लेकिन जब वो नेगेटिव देता है तो आप बड़े ही दुखी हो जाते हैं। समझना ये है कि वो नेगेटिव और पॉजिटिव जानबूझ के नहीं दे रहा, जो आपके साथ हुआ हुआ है, जो आपने भरा हुआ है, बस वो उसको रिफ्लेक्ट कर रहा है। तो अगर चाहते हो कि हर बार वो आपको कुछ पॉजिटिव सजेस्ट करे अंदर से, तो आप पॉजिटिव भरो।
कभी-कभी नेगेटिव हो जाता है तो उसे रिप्लेस कर लो पॉजिटिव से, बहुत ही आसान है। तो आगे जब भी कोई फ्यूचर एपिसोड इस तरीके के आएंगे, एक या अनेक सिचुएशन अलग-अलग तरीके के आएंगी, तो फिर से यही सब समझना है कि इसका कोई ना कोई पास्ट लिंक होगा भाई, उस लिंक से हमें डिस्कनेक्ट करना है अपने आप को, उस चीज़ को जो पास्ट के रूप में हमारे अंदर एक्सपीरियंस के रूप में, रेफरेंस के रूप में पड़ी है, उसको आपको दोबारा से एक्सप्लेन करना इन अ न्यू वे, यानी कि उसमें मॉडिफिकेशन, ऑल्टरेशन कर देना है ना, रेनोवेट कर देना है उस मेमोरी को। तो जैसे ही आप उसे रेनोवेट करेंगे, यानी कि पांचों सेंसेस से जो भी इंफॉर्मेशन अंदर गई हुई होती है वो सब अंदर पड़ी हुई होती है और एक स्ट्रक्चर बना रही होती है। तो जैसे ही आप उस स्ट्रक्चर को चेंज कर देते हैं, जैसे आपने अपने घर को भी ना कभी रेनोवेट किया होगा या इंटीरियर चेंज किया होगा, तो इंटीरियर चेंज करते या रेनोवेशन करते आपका जो इंटीरियर एक्सटीरियर है कुछ चेंज करते ही सारी फीलिंग्स ही चेंज हो जाती है ना, सारी लुक चेंज हो जाती है। तो ऐसे ही आपके अंदर मेमोरीज़ के जो स्ट्रक्चर होता है उसका कनेक्शन ब्रेक करने से, उसमें मॉडिफिकेशन करने से सब कुछ चेंज हो जाता है। तो मॉडिफिकेशन करने वाले ये जो तीन स्टेप हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इन तीन स्टेप्स को बहुत अच्छी तरह से फॉलो करना है, क्योंकि पहले तो आपका अंडरस्टैंडिंग ही है, है ना, फिर इन तीन स्टेप्स को बहुत अच्छी तरीके से करके आगे तो फिर मज़े ही मज़े हैं। तो ये सिंपल से सात स्टेप फॉलो कर कर आप बहुत ही अच्छी तरीके से अपने आप को किसी भी पास्ट रिप्रेस्ड मेमोरी से जो आज प्रेजेंट में आपके नेगेटिव इमोशंस प्रोड्यूस हो रहे होते हैं उससे आप इजीली अपने आप को फ्री कर सकते हैं। और इसके साथ साथ एडिशनली अगर आप अपने कामिंग कॉन्फिडेंट सेल्फ को इमेजिन करें और उस नई सिचुएशन को फेस करता हुआ देखें, देखें, सुने अपने डायलॉग्स को और फील करें, तो आप देखेंगे कि और भी जल्दी आपके अंदर वो स्टेट चेंज हो जाएगी और आप बाउंस बैक करने के लिए, शाइन करने के लिए तैयार हो जाएंगे। तो इस यूज़फुल वीडियो को बाकी सब लोगों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि सबका भला हो सके। मैं तो चाहती हूँ कि आप घर बैठे एकदम से खुश रहें, एकदम हेल्दी रहें। अगर आप चैनल पर अभी नए हैं तो इस वीडियो को, अ, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को ज़रूर से शेयर कीजिए। आप अपना खास ख्याल रखिएगा। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में।